हेलो दोस्तों, आने वाली वीडियो सबसे पहले देखने के लिए सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल Job Bhandar को और साथ ही दबाएं इस बेल आइकन को। हेलो दोस्तों, एक बार फिर से मैं आपके लिए एक बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आई है। इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं स्वास्थ्य विभाग भर्ती के बारे में, जो कि भगत फूल सिंह सरकारी मेडिकल कॉलेज के द्वारा जारी की गई है। पोस्ट है स्पेशलिस्ट डॉक्टर और ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर। इन पोस्ट के लिए 143 वैकेंसीज पर भर्ती होने जा रही है और इस भर्ती के लिए ऑल इंडिया से मेल फीमेल कैंडिडेट आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, अगर बात की जाए सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में तो आपका सिलेक्शन बिना किसी एग्जाम के सीधा इंटरव्यू के द्वारा होने जा रहा है। दोस्तों, अगर आप इन पोस्ट के लिए इंटरेस्टेड हो और अप्लाई करना चाहते हो तो अप्लाई करने से पहले आपको जानना होगा इन पोस्ट का eligibility criteria, age limit, selection process, application fee, salary package, और जानना होगा आप इस भर्ती के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो और कब से कब तक अप्लाई कर सकते हो, जो कि ये पूरी डिटेल्स आगे इस वीडियो में मैं आपको ऑफिशियल नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। तो दोस्तों, पूरी जानकारी के लिए बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ अंत तक। दोस्तों, अब मैं आपको इस भर्ती की पूरी जानकारी इस नोटिफिकेशन के द्वारा स्टेप बाय स्टेप प्रोवाइड कराने जा रहा हूँ। तो चलो शुरू कर लेते हैं बिना वक्त गवाए। यह notification Bhagat Phool Singh government medical college for women Khanpur Kalan Sonepat Haryana के द्वारा जारी किया गया है। अप्लाई करने के लिए पोस्ट है स्पेशलिस्ट डॉक्टर और ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर। दोस्तों, यहाँ पर 143 वैकेंसीज निकली है, जिनमें से स्पेशलिस्ट डॉक्टर के लिए 43 वैकेंसीज है और 100 वैकेंसीज है ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर पोस्ट के लिए। दोस्तों, यहाँ पर स्पेशलिस्ट डॉक्टर के लिए डिपार्टमेंट वाइज वैकेंसीज और सैलरी पैकेज प्रोवाइड करा दी गई है, जो कि इस प्रकार है। एनेस्थीसिया के लिए 8 वैकेंसीज निकली है। इस पोस्ट पर आपको सैलरी मिलने वाली है 2 लाख रुपए पर मंथ। जनरल मेडिसिन के लिए 8 वैकेंसी निकली है और यहाँ पर भी आपको 2 लाख रुपए पर मंथ सैलरी के रूम में मिलने वाले हैं। चेस्ट और टीबी के लिए 8 वैकेंसी निकली है, यहाँ पर भी आपको 2 लाख रुपए सैलरी के रूम में मिलने वाले हैं। Certified ICU care provider with basic MBBS degree के लिए 15 वैकेंसीज निकली है, यहाँ पर भी आपको 2 लाख रुपए सैलरी के रूम में मिलने वाले हैं। रेडियोलॉजिस्ट के लिए 4 वैकेंसीज निकली है और यहाँ पर भी आपको 2 लाख रुपए सैलरी के रूम में पर मंथ मिलने वाले हैं। ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर पोस्ट के लिए 100 वैकेंसीज निकली है। दोस्तों, कैटेगरी वाइज वैकेंसी भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो और इस पोस्ट पर आपको सैलरी मिलने वाली है तिरानवे हज़ार रुपये पर मंथ। दोस्तों, अब, अब बात कर लेते हैं कि अप्लाई करने के लिए एजुकेशन में क्या एलिजिबिलिटी होना ज़रूरी है।
यहाँ पर स्पेशलिस्ट डॉक्टर के लिए MBBS degree और साथ ही साथ एमडी या एमएस या डीएनबी या डीआईपी होना ज़रूरी है। ड्यूटी मेडिकल ऑफिसर पोस्ट के लिए MBBS degree होना ज़रूरी है और साथ ही साथ आईसीयू एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। दोस्तों, यहाँ पर बता दिया गया है कि जो कैंडिडेट डिग्री या डिप्लोमा वो भी अंडर ग्रेजुएट या पोस्ट ग्रेजुएट या डीएम या एमसीएच बिना किसी रिकॉग्नाइज्ड एमसीआई के कंप्लीट कर चुके हैं, वो कैंडिडेट इन पोस्ट पर आवेदन नहीं कर सकते। दोस्तों, यहाँ पर क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस इंटरव्यू की डेट तक काउंट किया जाएगा। जी हाँ दोस्तों, एक्सपीरियंस और क्वालिफिकेशन इंटरव्यू डेट तक यहाँ पर काउंट किया जाएगा। अब बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस के बारे में। आपका सिलेक्शन होने जा रहा है वॉक इन इंटरव्यू के द्वारा और वॉक इन इंटरव्यू की डेट के बारे में आपको इन्फॉर्म किया जाएगा Official Website पर। जी हाँ दोस्तों, आपको Official Website रेगुलरली देखनी है जो कि है W W W dot B P S G M C Khanpur dot A C dot N dot in. इस Official Website को अप्लाई करने के बाद आपको रेगुलरली ओपन करनी है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं, यहाँ पर कुछ रिक्वायर्ड डिटेल्स आपको प्रोवाइड करा दी गई है जो आपको अप्लाई करने से पहले जानना ज़रूरी है। तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अप्लाई करने से पहले ये डिटेल्स यहाँ से चेकआउट ज़रूर कर ले। दोस्तों, अब मैं आपको बता दूं कि आप इसके लिए कैसे अप्लाई कर सकते हो। अप्लाई करने के लिए आपको यह एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड करना होगा जो कि आपको इसी नोटिफिकेशन में प्रोवाइड करा दिया गया है। दोस्तों, इस एप्लीकेशन फॉर्म को डाउनलोड करने के बाद आपको यह फिलअप करना है। फिलअप करने के बाद आपको एक बार फिर से इस एप्लीकेशन फॉर्म को कम्प्लीटली चेकआउट कर लेना है कि आपने कंप्लीट डिटेल फिलअप कर ली है या नहीं। दोस्तों, अगर आप कंप्लीट डिटेल फिलअप कर लेते हो तो आपको इसके साथ में रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच कर लेना है और फिर रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट अटैच करने के बाद आपको यह एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करना है मेल आईडी पर। सबमिट करने के लिए मेल आईडी है B P S G M C job दो हज़ार बीस at the rate Gmail dot com. जी हाँ दोस्तों, इसी जीमेल आईडी पर आपको यह एप्लीकेशन फॉर्म ओरिजिनल डॉक्यूमेंट के साथ सबमिट कर देना है। और एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है तेरह पाँच दो हज़ार बीस। जी हाँ दोस्तों, तेरह पाँच दो हज़ार बीस पाँच पी एम तक आप इस भर्ती के लिए आवेदन कर सकते हो। दोस्तों, ये थी इस भर्ती की पूरी जानकारी। अगर अब भी आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। नोटिफिकेशन का लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, वहाँ से आप नोटिफिकेशन डाउनलोड करके इस भर्ती की पूरी जानकारी आसानी से चेकआउट कर सकते हो और फिर उसके बाद अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों, अगर यह वीडियो आपको पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि आगे भी हम आपके लिए ऐसी बड़ी भर्ती की अपडेट लेकर आने वाले हैं रेगुलर बेसिस पर।